जम्मू कश्मीर और जम्मू कश्मीर में चुनाव 10 साल बाद होने जा रहा है 2014 में चुनाव के बाद PDP के साथ आप गठवंदन करते हैं BJP PDP यानि महभूबा मुफ्ती वहां CM बनती हैं और इसके बाद आप अचानक समर्थन वापस करते हैं 2018 में और चुनाव में जाते हैं देश लोग सबाद चुनाव में जाता है और उसी दौर में 2019 में फरवरी में पुलवामा की घटना घटती है यह सब कुछ अचानक यह सारी बाते याद आ गई लेकिन 5 अकस्त 2019 को आर्टिकल 370 आप हटाते हैं उसके कुछ प्रावधानों को हटा देते हैं क्या उसके बाद से 10 साल बाद जब अब चुनाव के मोड में हैं परिसितियां बदली बदली सी हैं क्या अब यहां कमपटेबल है बीजे पी लेकिन उसके साथ साथ एक बहुत बड़ा सवाल ये भी है कि जो पीडी पी यानि महबुआ मुफ्ती इनके साथ थी वो कमपटेबल हैं या नहीं होंगी क्या उनको वहां के लोगों ने माफ कर दिया होगा आप तक या वो सारी घटनाओं को वहां के लोगों ने मतलब उनको वो भूल गया होंगे जरा इस पर भी फोकस डालिएगा क्या है कश्मीर का मामना ऐसा है कि कोई नेरेटिव उनके पास है नहीं उन्होंने जो मतलब दावे जो मिल लेंड इंडिया में मतलब बाकी जगों में देश का करते हैं वो की 370 हटाने के बाद हमने ऐसी शंती अस्थापित कर दी यह इचा कर दिया वह इचा कर दिया उसको इवन कश्मीरी पंडित भी वहां का सुखार करने के लिए तयार नहीं है कि उनको तो वास्तिविक्ता धरातर पर है वो दिखाई देता है जो कश्मीर के लोगों ने जो साहा है वो तलग बात है जो इनका समूह के रूप में जो सबसर बड़ा एलाए है कि जहां जहां उन् काम नहीं कर पाए हत्याय हुई लोगों को कोई वहां कुछ नहीं कर पाया तो जो पुनको पुनर अस्थापित करने का जो दावा किया था इन्होंने वो गलत निकला और जो कश्मीर के बाकी अवाम है वहां का वो उसको तो देखी रही है कि किस तरह का सिच्वेशन है तो फेल्ड नेरीटिव का मामला आई फेल्ड गवर्नेंस का मामला ये बोधी मीडिया के सहारे dealer politics के लिए कश्मीर का 337 और कश्मीर की समस्या का इस्ते nee कर सकते हैं तो वो इनके साथ भले ही आ सकते हैं, बाकी कोई इनके साथ आने माला नहीं है, तो कश्मीर का तो lost narrative है, lost governance है, और यह जो गवर्नर, lieutenant governor है, उनके बारे में आप कई तरह का सुनी चुके है, वहां किस तरह कोशिस RSS के पदादिकारी कर रहे थे, एक बड़ी corporate company के लिए दलाली क काम, वो भी लोगों का आ चुका है, तो वहां पर एक पुलिंदा है, भरस्टाचार का, mis governance का, atrocities का, democratic rights के हनन का, तो वो जो है, वो real test case है, जब इंडियन democracy का, जहां कि इंडियन democracy को fail मानना चाहिए, इनके नेतुरित में, तो इसलिए, मतलब जिस तरह से कश्मीर में किया ग गया है, हिंदुस्तान के का बड़ा मध्यवर्ग जो है, undemocratic है, communal है, और यह है, क्या कते है, मतलब इन चीजों को समर्थन करने वाला है, तो ऐसे इस वज़ा से यह चल गया, तो दूसरे किसी भी सब मुल्क में, जो कश्मीर के साथ किया गया, इन्होंने, उसको स्विकार नहीं करता, अब है क्या कि महरास्ट और यह कि कश्मीर का इलेक्शन इसलिए अलग किया गया, कि दोनों जगा अलग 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 नेरेटिव पर चुनाओ लड़ना है, यहां डिविसीव पॉलिटिक्स तो है, कश्मीर को दिखा करके चुनाओ लड़ना है, वहां लड़ें तो निश्ची तोर पर यह नेरेटिव नहीं हो सकती, इसलिए मुझको मेरी जो समझ है, यह जो चुनाओ महरास्ट का टाला गया है, वो तो लोकल एक्वेशन सही, कि वहां बहुत कुछ खेल करना चाहते हैं, वो खेल अब कब होगा, कैसे करेंगे, अड़्जस्ट, ओड़ अगरे का सारा मामला तो है ही, लेकिन इसके अलावा जो मुझको लग रहा है कि दो नेरेटिव एक साथ आप नहीं चला सकते, इसलिए उनको चुनाओ आयोग, चुनाओ आयोग तो जो आप काते कि वन नेशन, वन एलेक्शन वो तुकमंदी में भले ही फिट बैठता हो, ल साजी उक्मार जी और उनके संस्ता का, तो उसको तो डिपार्टमेंट हो मिनिस्ट्री का एक ये डिपार्टमेंट बनाना चाहिए, जैसे एडी बगएर है, तो इसी टाइप का वो डिपार्टमेंट है, उसको तो कोई हैसियत ही नहीं है, उसकी उसी हिसाब से वो जो है, कर आपना सबस्ट करता है अब प्रधान मंत्री नहीं वहां पर यह क्या कर रहा है और पर कुछ का सब शुब HOW अगर प्रधान मंत्री का को हुजूर आप जब आ सकते हैं परचार के लिए तब आई यह नहीं तो जाने दीजिए आप जैसा कहेंगों इसा करेंगा अपन तो यह तो है लेकिन इसके साथ नेरेटिव का भी कंफिलिक्टिंग कंफिलिक्टिंग नेरेटिव है दो जग वहां चुनाओ नहीं लड़ सकते हर्याना चोटा सब प्रदेश है वहां भी लेकिन वहां सब लोगों ने बताया मैं दोराना नहीं चाहता हर्याना में भी कोई नेरेटिव नहीं है मैं तो आपको कह रहा हूं कि सिर्फ विनेश का मामला नहीं है सब के प्राइड का मामला है वो सिर्फ उस बच्ची के लिए समर्थन में लोग उसको हराएंगे ऐसा मुझको लगता और अभी अगर यह चुनाओ हो जाए देश में तो देश में भी बीजेपी कई सीटे हार जाएगी उसके लादी चबर दस्त समर्थन करते हैं उनका वीडियो भी आ गया है अब वो देखे वो उसका अभी मैंने देखा नहीं है उसके कितनी है तो सोचल मीडिया से ले करके सारा जो है विनेश के पक्ष में है जन्मानस वो किसान वगेरे तो जो मुद्दा है बिरोजगारी और जो जाट का इकी नाराजगी औ दोसर तो है इसके अलावा ये भी बहुत बड़ा मुद्दा है बहुत बड़ा मुद्दा ने ये इमोशन का सवाल है देश का नाक नीचे करवा दिया है लोग तो ये बात को लोग मान ये करेंगे तो ये दोनों जो है ये मुद्दे इस तरह से ये इसको इसी तरह देखना चाहिए दोनों चुनाव हारेंगे ये बहुत बुरी तर हारेंगे जी बिलकुल बिलकुल आप सही कह रहे हैं दोनों चुनाव हार की कगार पर क्योंकि भी चुनाव हुए नहीं है रिजल्ट चार अक्टूबर को आना है लेकिन उससे पहले ये बीजेपी भी शायद अंदर उस्टा ने सोच रही होगी कि करें तो क्या करें अलाकि ग्रे मंत्री अमित शाह हमिशा की तरह भवईश्वानी कर चुके हैं कि तीसरी बार हर्याना में हम ही सरकार बनाएंगे बीजेपी ही सरकार बनाएगी आज ही घोशना कर रहे थे वह उपर और चाहता हूं अगर इस सब्सक्राइब कर देगी जिए चार सो पार का नारा देखकर मोह की खाए और अभी भी अंधभक्त अगर आपने हमारा यूटूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो को लाइक और शेर कीजेगा और कमेंट करके बताइ अभी इस प्रक्टरचार पर आपकी क्या राया है धन्द्लेवादूब जिसेजिए अभी इस परफ्सक्राइब कर दो आपकी क्या राया है धन्यवादूब